So hey guys, good morning, welcome to my new vlog. तो गाइस यार कल ना एकदम पार्टी में मज़ा आ गया। और भाई यार मैंने यहाँ पे ये जो प्लांट लगा रखे थे भाई एकदम खतरनाक तरीके से ग्रो कर रहे हैं अभी। उस टाइम पे तो भाई यार जब मैंने लगाए थे तब तो ये जम ही नहीं रहे थे, और अभी जब जम गए तो देख रहे हो क्या ही स्पीड में निकल रहे हैं। और ये पूरा का पूरा यार बकरी का बच्चा खा गया। अभी मैंने इसको ऊपर चढ़ा दिया, अभी देखो पत्ते निकले एक दो कहीं कहीं, बाकी को तो पूरा भाई यार कहीं इसमें नहीं है पत्ते, एक दो निकल रहे हैं धीरे धीरे करके। बकरी का बच्चा पूरा उजाड़ मचा दिया यार।
आज का ब्लॉग स्टार्ट करने के बाद मैं जब यार घर के बाहर जाता हूँ, घर के बाहर जाने के बाद मैं जो भी काम होता है सब कुछ निपटा के जब वापस आता हूँ तो यार मैं पुरानी वीडियोस देख रहा होता हूँ जिसमें से ये video मिलती है। और भाई मैं यार इस video को जितनी बार देखता हूँ सच्ची बता रहा हूँ हर बार मेरे को हंसी आती है, क्योंकि भाई यार ये इतना फनी मोमेंट था ना, बस भाई मज़ा ही आ जाता है इसको देख के, मतलब क्या ही एकदम धड़ाम फीलिंग आती है। <laughs> भाई short video हो या फिर अपनी गैलरी में पड़ी हुई पुरानी यादों वाली video हो, अगर उनको यार देखने बैठ जाओ ना तो कब कितना टाइम हो जाता है पता ही नहीं चलता है। और ऐसा अपने साथ भी होता है, मैं video देखते देखते कब यार ग्यारह बज जाते हैं मुझे नहीं पता चलता है। तो फटाक से यार अभी यार नहाने का हो जाता है टाइम, तो यार फटाफट से नहा लेते क्योंकि यार अभी सुबह से नहाया नहीं था। और कल यार इतने दूर गए तो, तो पूरी गर्मी में एकदम हालत ख़राब थी, जिसकी वजह से थोड़ा अजीब सा फीलिंग हो रही थी। तो फटाफट से जाते पानी भर के लाते और फिर नहा धो के तैयार होते हैं और भाई खाना वाना निपटाते हैं फिर, क्योंकि यार पेट में थोड़े बहुत चूहे इधर उधर उछल कूद मचा रखे थे, क्योंकि यार सुबह से खाना भी नहीं खाया था, नाश्ता करके बस बैठा था। तो भाई खाना खाने के बाद मैं बाहर चला जाता हूँ, क्योंकि अभी यार गेमिंग का टाइम था और गेमिंग भाई कर नहीं पाता हूँ, क्योंकि यार इस मौसम तो कुछ बेईमान हो रखा है, ये मौसम जीने नहीं दे रहा लोगों को और मेरे फ़ोन को तो कुछ ज़्यादा ही ज़रूरत से हीट कर देता है। इस वजह से थोड़ी बहुत देर गेम खेलने के बाद
ऑफ कैमरा ना सीन हो गया, मेरी गाय डल गई थी तो मैं इसे यार पकड़ रहा था। अभी भाई मैंने जंजीर पकड़ी, वो छुटा के भागी, मेरा पूरा हाथ फट गया। देखो भाई पूरा खून वून आ गया है। आ यार बड़ा फालतू में हो गया। मैंने पकड़ लिया था भाई एकदम, वो छुटा के भागने लग गई, उसी चक्कर में मेरे हाथ से वो छूट नहीं पाई जंजीर, हाथ ही फट गया मेरा। गाय के थोड़ी देर पीछे घूमने के बाद वो फाइनली फिर से मेरे को पकड़ाई आ जाती है, तो उसको बांध के मैं आ जाता हूँ घर पे। तो सबसे पहले तो यार मेरी उंगली में कुछ ज़्यादा ही चोट लगी थी, तो उसमें यार थोड़ा बैंडेज वगैरह करता हूँ। उसके बाद यार कमरे में आके पंखा के यार बटन को ऑन वगैरह करता हूँ, क्योंकि लाइट तो अभी तक आई नहीं थी, लेकिन चालू करके मैं लेट के सो जाता हूँ, क्योंकि जब लाइट आएगी तो पंखा तो ऑटोमेटिक ही चलेगा।
मैं सो के उठता हूँ, उसके बाद मुँह वगैरह धुलता हूँ और अपनी गाड़ी वगैरह निकालता हूँ, क्योंकि यार मुझे अभी जाना था राजपुर, क्योंकि यार भारत सरकार ने ये लाल कलर के एकदम कड़क कड़क नोट को बंद कर दिया है, तो इनको यार ठिकाने लगाना है, इसलिए मुझे जाना है बैंक। तो फटाफट से चलते यार इनको उनकी जगह पे पहुंचा देते हैं, वरना भाई यार ये पूरी तरीके से बंद हो गए तो ये अपने पड़े पड़े एकदम इनको दीमक लग जाएगी, तो इसलिए इनको इनकी जगह पे पहुंचा देते हैं, क्योंकि भारत सरकार ने बोल रखा है इनको अपने ठिकाने पे लगा दो, क्योंकि ये है नोट बंद हो रहे हैं। तो अगर आपके पास भी पड़े हैं तो भाई जाके इनको ठिकाने लगा के आओ। घर से यार रेडी होकर बैंक के लिए मैं निकल तो जाता हूँ, बट यार रास्ते में मेरे को बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो जाती है, क्योंकि गाइस यार जब मैं निकल रहा होता हूँ तो तीन बजकर बयालीस मिनट हो चुका होता है। तो मुझे यार कैसे भी करके बहुत ही जल्द पहुंचना था। तो यार मैं अपनी गाड़ी को ना आज पूरी एकदम फुल स्पीड खोल के राइडर बनाता हूँ और एकदम भाई पाँच मिनट में राजपुर पहुँच जाता हूँ और जाके देखता हूँ कि बैंक तो भाई अभी खुली हुई है। तो जाके फटाक से यार लाइन वाइन तो लगी नहीं होती, यहाँ पे भीड़ वगैरह कुछ नहीं होती, फटाक से देते हैं, अपना नंबर लगता है और भाई वो पैसा वगैरह गिनते हैं और भाई अपना चेक वगैरह लगाते, अरे चेक वगैरह नहीं, वो विड्रॉल बोलते हैं ना उसको, वो विड्रॉल वगैरह लगाते हैं और हमारे पैसे हो जाते हैं जमा। तो भाई यार मतलब जैसे ही हम यहाँ पर पैसे जमा होते हैं उसके बाद थोड़ी यार चैन की सांस लेते, बैठने के लिए आते तो बैंक के अंदर भाई यार सीटें इतनी ज़्यादा गर्म होती हैं कि भाई यार मेरा तो पिछवाड़ा ही गर्म हो जाता है, सच्ची बता रहा हूँ, इतनी ज़्यादा ज़्यादा हीटिंग हो रखी है वो भी बैंक के अंदर, तो सोचा नहीं था। तो भाई यार यहाँ से फिर रुकने का कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि यार गेट बंद होने वाला था, यानी चार बज चुका था। तो भाई यार वो गेट बंद कर रहे थे, तो मैंने कहा मेरे को निकल जाने दो, उसके बाद गेट बंद करना। तो भाई यार मैं जैसी गेट के बाहर आता हूँ वो गेट को लगा देते हैं और भाई यार अगर मैं थोड़ा लेट हो जाता तो मेरे पैसे जमा नहीं हो पाते और मेरे को कल आना पड़ता, यानी कि मंगलबंदी थी, फिर फिर हम आ नहीं पाता, मतलब आना तो पड़ता पैसे जमा के करने के लिए क्योंकि बैंक तो खुली रहती, मंगलबंदी से कोई मतलब नहीं होता। फिर उसके बाद यार मुझे थोड़ी दवा वगैरह लेनी थी, दवा वगैरह लेता हूँ, उसके बाद वापस यार घर पे आ जाता हूँ क्योंकि यार और भी कुछ लेना नहीं थी। सिर्फ मेरे को वो अपने यार लाल कलर के नोटों को ठिकाने लगाना था और थोड़ी यार मूंग के लिए दवा लेनी थी जो कि यार अभी कल खेत में जाके डालनी भी पड़ेगी। घर पर यार आज शाम को पता चलता है कि आज यार गाँव में पार्टी है, मुझे दिन में तो पता ही नहीं था कि आज पार्टी है। और भाई यार जब मैं वहाँ पर पार्टी में जाता हूँ तो इस पार्टी को देख के यार मेरी पुरानी यादें ना एकदम ताज़ा हो जाती हैं, क्योंकि यार पहले यार गाँव में ऐसे ही नीचे बैठा के खाना खिलाया जाता था और वही सीन आज फिर से हो जाता है। तो अपनी पुरानी ताज़े यानी कि पुरानी यादें वो ताज़ा हो जाती है। तो खाना वगैरह यहाँ से खाते हैं, उसके बाद यार मैं वापस घर पर आ जाता हूँ और आज का ब्लॉग यार यहीं पर ख़त्म हो जाता है।